जय श्री महाकाल। आदेश। मैं Chandra Nath Aghori आप सभी का अपने YouTube channel Chandra Nath Aghori Shiv Shakti तंत्र मंत्र केंद्र में स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही बेहतरीन और गोपनीय साधना दूंगा और ये साधना बड़े ही दुर्लभ साधना है और अपने आप में रहस्यमय भी है। वैसे आपको ये मिल जाएगी यूट्यूब पे कहीं ना कहीं, लेकिन जो हमारा विधान है, हमारी पद्धति है, वो अलग है। यानी हमारा जो विधान है, मार्ग है, वो अघोर मार्ग है, सभी लोगों को मालूम है। और हमारे मार्ग से अगर कोई भी साधक साधना करता है तो उसके जो सफलता होने के चांस है, यानी सफल होने के चांस बढ़ जाते हैं। तो बहुत ही प्रचंड और बेहतरीन साधना है। इतनी बेहतरीन साधना है कि जितनी मैं इस साधना की तारीफ करूं कम ही कम है। और इस साधना का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है और ना ही कोई मतलब दुष्ट परिणाम है, यानी कि इसका जीवन पे भी कोई गलत प्रभाव नहीं पड़ता है। तो बड़ी अच्छी साधना है। काफी समय से मैंने बड़ी मतलब गुप्त जो ऐसी साधनाएं दी हैं जिनके विषय में किसी को ज्ञान नहीं है, मतलब बहुत ही गोपनीय गोपनीय साधना हम लेके आए हैं। तो ये जो साधना मैं देने जा रहा हूं, तो सबसे पहले जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जो नए हैं, वो हमारे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, यानी बेल का नोटिफिकेशन वाला ऑल पे क्लिक कर दें, ताकि जो भी हम वीडियो बनाए तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। क्योंकि आने वाले टाइम में हमारे जो माध्यम से, यानी हम जो आपको वीडियो भेजने वाले हैं, बहुत ही गोपनीय और इतनी गुप्त साधनाएं देंगे, जो कि हमारी शोध जारी है इन चीजों पे, ठीक है। तो कि आप दंग रह जाएंगे कि ये साधनाओं का तो आपने जिक्र भी नहीं सुना होगा। जैसे कि हमने बहुत सी साधनाएं दी हैं जो इतनी गोपनीय हैं जिसका आप आकलन भी नहीं कर सकते कि इतनी गोपनीय साधनाएं <laughs> लाते कहां से। तो एक गुरु ज्ञान है और ज्ञान कभी खत्म नहीं होता है, बस साधक को चाहिए कि मेहनत करनी होती है। तो चलिए, ज्यादा लंबी वीडियो ना होते हुए ज्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी, इससे पहले मैं आपको बता देता हूं। ये साधना है मंगला किन्नरी, यानी जैसे मंगला चमारी है तो पांच प्रकार की चमारी होती हैं, जैसे कि लोना चमारी, मंगला चमारी, इस तरीके से पांच चमारी थी, ठीक है। और ये मंगला किन्नरी है जो कि अष्ट किन्नरियों में आती हैं, यानी किन्नरी आठ होती है, जिसमें पुष्प देहा पुष्प किन्नरी है, और भी सारी बानरमुखी किन्नरी, विशाल नेत्र किन्नरी, ये इस तरीके से किन्नरी है जिसमें अष्ट किन्नरी होती है। उसमें से है मंगला किन्नरी, जो कि ये अपने आप में एक रहस्यमय है, इनके विषय में बहुत कम लोग जानते हैं, ठीक है। और मंगला किन्नरी किन्नरी साधना करने से क्या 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 लाभ होते हैं साधक को और उसके जीवन में क्या क्या परिवर्तन होता है, ठीक है। ये सारे षटकर्म करती हैं, अगर किसी को सिद्ध हो जाए तो उसके साथ हमेशा रहती हैं, चाहे वो धन का मार्ग, मतलब धन के मामले में, यानी कि धन का मार्ग हो, तो अगर साधक आर्थिक स्थिति की वजह से साधना करना चाहता है तो साधक की अगर ये साधना सिद्ध हो जाती है तो उसका जीवन रातों रात बदल के रख देती है। यानी जो भी साधक कल्पना करता है, यानी कि जो मन में सोचेगा वो उसका काम बनना शुरू हो जाएगा। बस मैं यूं कहूंगा, आप ये यूं कहूंगा कि मतलब ये नहीं कह, कह सकते कि मैं ये नहीं कह सकता कि आप इनसे पैसा मंगा सकते हैं। देखिए, कोई भी शक्ति पैसा नहीं लाके देती है, लेकिन पैसे के मार्ग बताती है, यानी धन के मार्ग खोलती है, ठीक है। आर्थिक स्थिति यानी धन के मामले में मंगला किन्नरी का बहुत बड़ा महत्व है। दूसरी बात, वशीकरण। इनके जो तीन कर्म हैं बड़े ही परफेक्ट चलते हैं तीन कर्मों पे ये, जैसे कि मंगला किन्नरी का वशीकरण स्पेशलिस्ट है, ठीक है। और धन के मामले में यानी धन, कारोबार, बिजनेस, ये सब अपने साधक को देती हैं। धन, वैभव, यश, कीर्ति, मतलब जो भी साधक को भौतिक जीवन में जरूरतें होती हैं वो ये पूर्ण करती है। किस प्रकार करती हैं? साधक कोई भी अपना बिजनेस करे, कारोबार करे, उसमें लाभ होता है। किस तरीके से हमें कहाँ पैसा लगाना चाहिए, कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए, कहाँ से हमें लॉस होगा, कहाँ से हमें प्रॉफिट होगा, ये सारी चीजें ये हमें मार्गदर्शन करती हैं। और मार्गदर्शन इस प्रकार करती है जैसे कि एक जैसे कि कोई भी हमारे हमें गाइड करने वाला हो। और इनकी साधना करने के बाद तो यार साधक का फिर कोई ऐसा काम नहीं जो नहीं बन सकता हो, चाहे वो मुकदमेबाजी से लेके हो, शत्रुनाश हो, वो वशीकरण हो, मारन हो, उच्चाटन हो, कुछ भी, हर काम में ये चलती हैं। बस चाहिए तो साधक को मेहनत करनी होगी और साधना हंड्रेड परसेंट सफल होती है, क्योंकि ये बहुत ही उच्च कोटि की साधना है मंगला किन्नरी। शायद मुझे लगता है सोशल मीडिया पे किसी ने दी होगी ये साधना, मैंने सर्च नहीं किया, सर्च करता तो कंफर्म बता देता कि है या नहीं है फिलहाल। लेकिन बहुत अच्छी साधना है, इतनी अच्छी है कि आपका जीवन बदल के रख देंगी।
धन की तो दिक्कत रहने वाली नहीं है। तो बड़ी गोपनीय साधना काफी कुछ बता दिया मैंने इनके विषय में। अब इनका विधान बता देता हूं, विधान सुन लीजिएगा। ये साधना इकतीस दिन की साधना है, यानी कि थर्टी वन डे, इकतीस दिन की, और इकतीस दिन में आपको सवा लाख मंत्र का जाप करना है। ये साधना आप शुक्ल पक्ष के किसी भी शुक्रवार से शुरू कर सकते हैं। रात्रि नौ बजे के बाद या दस बजे के बाद, जो भी आपको उचित लगे। समय एक ही होना चाहिए। जैसे कि आपने एक पहले दिन मैंने दस बजे शुरू की तो दस बजे ही होना चाहिए, ठीक है। नौ बजे शुरू की तो नौ बजे, और आठ बजे शुरू की तो आठ बजे। करना क्या है, ये साधना आप तीन जगह कर सकते हैं। तीन जगह, या तो किसी नदी तट यानी नदी के किनारे, ठीक है, या किसी चौराहे पे, या एकांत कमरे में, ठीक है। ये तीन जगह साधना होती है। या तो किसी चौराहे पे, चौक पे, या फिर नदी किनारे, और या फिर अपने घर पे ही एकांत कमरा होना चाहिए इसके लिए, और वहां ये साधना कर सकते हो। जिस कमरे में आपके अलावा साधना टाइम में कोई नहीं आना जाना चाहिए, और उस कमरे में ज्यादातर वो कमरा बंद रहना चाहिए दिन के समय में भी। अब सुन लीजिए, इस साधना में दिशा रहेगी आपकी पूर्व, आसन कुश का या सफेद रंग का, माला रुद्राक्ष की, वस्त्र सफेद या काले, दीपक तिल के तेल का, ठीक है। इकतीस दिन की साधना है और सवा लाख का जाप करना है। इकतीसवें दिन आपको ग्यारह माला से हवन करना है। दोबारा विधान बता देता हूं। दीपक तिल के तेल का, आसन आपका कुश का या सफेद रंग का, वस्त्र काले या सफेद, ठीक है, माला रुद्राक्ष की। इकतीस दिन की साधना, इकतीस दिन में आपको सवा लाख जाप करना है। ग्यारह इकतीसवें दिन आपको क्या करना है, ग्यारह माला से हवन करना है हमारी हर साधना के भांति, ठीक है। तो इसमें जो भोग रहेगा आपका वो रहेगा पांच प्रकार की मिठाई, गुलाब के फूल, एक नींबू, ठीक है, पान का यानी मीठा पान का बीड़ा, और आप दूध से बनी खीर पहले दिन रखें। मतलब बाकी तो आपको कुछ एक इतर ले लें, कोई भी इतर, गुलाब का, मोगरे का, जो भी आपको अच्छा लगे। एक नींबू बलि देनी है प्रतिदिन, ठीक है, प्रतिदिन नींबू बलि देनी है, नींबू बलि प्रतिदिन देनी है। पहले दिन खीर, दूध से बनी मीठी, एक पान, पांच प्रकार की मिठाई, ठीक है। और जहां आप मतलब ये कि साधना करेंगे वहां पे सफेद वस्त्र बिछाना है, एक चौकी ले लें या लकड़े के वेजुटा ले लें, ठीक है, और फूल लगाएं, फूल के ऊपर दीपक प्रज्वलित करना है आपको, यानी फूल की ढेरी के ऊपर लगा के प्रज्वलित करना है, यानी दीपक रखिए और पास से फूल लगा दीजिए इस प्रकार, और भोग रखना है। और लास्ट वाले दिन 31वें दिन जब आप हवन करेंगे तो आपको एक सेज सजानी है। सेज की चीज की सजानी है, फूलों से सेज सजानी है और एक माला हाथ में रखनी है। इनका आप जो मंगला किन्नरी है, माता स्वरूप आप इनको इनको बुला सकते हैं या किसी भी देवी स्वरूप में, माता स्वरूप या देवी स्वरूप में बुलाइए, इनका कोई दुष्ट परिणाम नहीं होता है। ये हमारा खुद का प्रैक्टिकल है। और दूसरी बात, जब हवन करेंगे आप 31वें दिन तो आपको क्या-क्या सामग्री चाहिए, पेन ले लीजिए और नोट कर लीजिए। अगर टाइम मिला एडिटिंग करने में तो मैं स्क्रीन पे भी दे दूंगा। तो आपको हवन सामग्री जौ, गूगल, इलायची, काली मिर्च, काले तिल, गुलाब के फूल, शहद, सरसों का तेल। इसमें घी का इस्तेमाल नहीं करना है, सरसों के तेल का इस्तेमाल करना है या तिल का तेल, यानी हवन सामग्री में तिल का तेल मिला लीजिए, ठीक है। गो हवन सामग्री जौ, गूगल, इलायची, काले तिल, काले काले मिर्च, शहद और तिल का तेल, लौंगे, बतासे और इलायची, ये सारा मिक्स करके और 11 माला से हवन कर दें। एक माला अपना साधना शुरू करने से पहले एक माला अपने गणेश मंत्र की करें, एक गुरु मंत्र की करें, एक भैरव मंत्र की करें, उसके बाद मूल मंत्र की आपको 1.25 लाख का अनुष्ठान करना है, ठीक है। एक एक माला की आहुति भी करनी है, जैसे गुरु मंत्र की आहुति करनी है वैसे ही गणेश मंत्र की और भैरव मंत्र की करनी है। साधना काल में ब्रह्मचर्य अनिवार्य है, नॉनवेज का इस्तेमाल नहीं करना है और ना ही मतलब एक ही कोई नशा करना है। और साधना के विषय में, इस साधना में आपको साधना के 5वें या छठे दिन से अनुभव शुरू हो जाएंगे, ठीक है। और जैसे जैसे आपका साधना का समय बढ़ेगा, जैसे आपका जाप बढ़ेगा, उसी प्रकार इसमें अनुभव शुरू हो जाएंगे। शक्ति अपना होने का एहसास कराएगी, आसपास खुशबू मतलब एक वातावरण चेंज हो जाएगा, खुशबू का एहसास होगा, जैसे एक अलग टाइप की खुशबू होगी, तेज हवाओं के झोंके आ सकते हैं, पायल की आवाज आ सकती है, किसी के हंसने की आवाज आ सकती है, और आपको शरीर पे स्पर्श, यानी कोई शक्ति आके आपके शरीर पे स्पर्श हाथ फेर सकती है कहीं भी, चाहे वो आपका कंधा हो, सिर हो या आपका जो जांग हो, कहीं भी आपका स्पर्श कर सकती है शक्ति। ये इसमें अनुभव होते हैं। बस साधक को डरना नहीं है और धैर्य बना के साधना करती रहना है। और ये अनुभव सिवाय अपने गुरु के किसी से शेयर नहीं करे और जहां तक हो गुरु से इजाजत लेके साधना करें, ठीक है। और जिसको ये साधना करनी है वो हमसे संपर्क कर सकता है और हमसे पूरी जानकारी प्राप्त कर सकता है और साधना का हम मार्गदर्शन करेंगे और साधना करा के देंगे साधक को। कोई भी साधक साधना कर सकता है। और एक बात बता देता हूँ, यक्षिणी या अप्सरा या किन्नरी, इन शक्तियों को जो मंत्र है, इस इन शक्तियों का आह्वान करने से पहले एक मंत्र आता है। यक्ष, जो यक्षिणी होती है उनके लिए यक्षराज से इजाजत लेनी पड़ती है, या फिर एक क्रोध मंत्र आता है। इन शक्तियों का आह्वान करने के लिए अगर शक्ति नहीं आती है तो उस मंत्र का आह्वान से शक्ति आती ही आती है, अगर नहीं आएगी तो शक्ति को दंड मिलता है। तो इस साधना में क्रोध मंत्र भी है, क्रोध मंत्र का साथ में ही जाप करना होता है, यानी कि एक माला क्रोध मंत्र की करनी होती है पहले, उसके बाद में शक्ति का यानी मंगला किन्नरी का आह्वान करना होता है। तो अभी मैं आपको मंत्र बता देता हूँ, वीडियो काफी बड़ी हो गई है तो मंत्र सुन लीजिए। मंत्र आपको स्क्रीन पे ही मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मंत्र है ओम शुभंगे मंगले स्वाहा। मंत्र और सुन लीजिए, ओम शुभंगे मंगले स्वाहा। छोटा सा मंत्र है, कोई भी साधक बड़े आराम से पढ़ सकता है। ओम शुभंगे मंगले स्वाहा, ये मंत्र सावर मंत्र है, या इसको वैदिक भी कह सकते हो, सावर भी कह सकते हो, छोटा सा मंत्र है। इसी के जरिए आप कोई भी साधक बड़े आराम से ये साधना कर सकता है और सिद्धि प्राप्त कर सकता है। लेकिन कहूंगा वही कि जो लोग गुरुमुखी है वही इस साधना को करें, और जो नहीं है वो ट्राई करके देख लें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इससे हानि कुछ नहीं होने वाली है। और एक बार अगर सिद्ध हो जाती है तो जीवन बदल के रख देगी। ये हंड्रेड परसेंट की हमारा जो खुद का अनुभव है वो बता रहे हैं आपको, ठीक है। तो जिसको साधना करनी है वो हमसे संपर्क कर सकता है, पूरी जानकारी प्राप्त कर सकता है और हम साधना उसको पूरे विधि विधान के साथ दे देंगे। अभी भी विधि विधान पूरा है, लेकिन यहाँ क्रोध मंत्र नहीं दे रहा हूँ। क्रोध मंत्र किसी को चाहिए तो हमसे संपर्क करें, ठीक है। अभी बाकी किसी को कुशासन, रुद्राक्ष माला या किसी भी प्रकार की संस्कारित माला चाहिए तो हमसे संपर्क कर सकता है, होम डिलीवरी सुविधा है। और दूसरी बात, किसी को माँ आशु मेहतानी तंत्रनाशक कवच चाहिए या किन्नाराम बाबा कीना राम अघोरी तंत्रनाशक कवच या ब्रह्मचार्य रक्षावीर कवच या फिर अघोर लक्ष्मी कवच या आपका धंधा यक्षिणी कवच, जो भी आपको चाहिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, मंगा सकते हैं। होम डिलीवरी सुविधा है। और इस कवच, जो भी हमारे कवच है उनका बड़ा ही अच्छा रिजल्ट है। जिन लोगों ने धारण किए हैं उनके बड़े ही काम बने हैं और बड़े बड़े काम उनके सफल हुए हैं। और किसी पे तंत्र बाधा है तो माँ आशु मेहतानी का तंत्रनाशक कवच एक बार धारण करे, जो हमारे पास नहीं आ सकता है केवल धारण करके नौ दिन का विधान ले हमसे आशु मैया का, जो हम विधान देंगे। कोई भी काम है आपके अटके हुए, कोई तंत्र बाधा है, शत्रु बाधा है, सारे काम बनाती हैं आशु मैया। बाकी तो आप जब खुद लेंगे, खुद उसका प्रैक्टिकल करेंगे, तब आप स्वयं समझ पाएंगे। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। और वीडियो वाकई में अच्छी लगी हो तो शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो जब तक के लिए जय श्री महाकाल।